अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। एक सवाल ये है कि एक भाई ने अपनी ज़िंदगी में ये वसीयत कर दिया कि मेरी सारी जायदाद मेरी छोटी बहन को दे देना। एक कोई भाई है, उसकी कई बहनें हैं और उसने ये कहा कि मेरी जायदाद मेरी बहनों को दे देना, और उस भाई की शादी नहीं हुई थी, उसकी अपनी औलाद नहीं थी। इसी तरह से उसके अब्बा भी फौत हो गए, अब्बा फौत हो गए, उसकी अपनी औलाद नहीं है, और वो वसीयत कर रहा है कि मेरी जायदाद जो है मेरी एक बहन को दे देना, तो क्या उसके मरने के बाद उसका हिस्सा उसकी बहन को दिया जाएगा कि नहीं? तो देखिए, अगर केस ऐसा है कि कोई ऐसा भाई है जिसकी शादी नहीं हुई, उसके अब्बा भी फौत हो चुके हैं, उसकी बहनें हैं, तो इस केस में अगर वो ये वसीयत कर रहा है कि मेरी जो भी जायदाद है वो मेरी छोटी बहन को दे देना, उसकी इस वसीयत पे अमल नहीं किया सकता। उसके ऐसा कहने से उसका हिस्सा उसकी बहन को नहीं दिया जा सकता है। क्यों? क्योंकि सुनन इब्ने माजा वगैरह की और बहुत सारी कुतुब हदीस में एक मशहूर रवायत अल्लाह के फरमाते हैं, ला वसीयत लिवारिस, कोई किसी वारिस के लिए वसीयत नहीं कर सकता। एक आदमी अपने माल में से ज़्यादा से ज़्यादा वन थर्ड की वसीयत कर सकता है, लेकिन किसके लिए? उसके लिए जो उसका वारिस नहीं हो रहा है। जैसे उसका कोई पड़ोसी है, या किसी मस्जिद में देना है, या मदरसे में देना है, या किसी दोस्त को देना है, यानी जो उसके वारिसीन में नहीं आता है। लेकिन जो लोग उसके वारिसीन में आते हैं ना, यानी उसके मरने के बाद उसके माल में उनको मिलना ही है, तो जो पहले से वारिसीन में बैठे हैं उनके लिए कोई बंदा वसीयत नहीं बना सकता कि मेरे मरने के बाद इनको दे देना, क्योंकि उनको कितना मिलना है ये अल्लाह ने तय कर दिया, अल्लाह ताला ने तय कर दिया कि वारिसीन को कितना देना है। अब हम नहीं तय करेंगे। हम क्या करेंगे, अगर हम चाहते हैं किसी को कुछ दिलवाएं तो अल्लाह ने हमको भी कुछ इख्तियार दिया, लेकिन वो ज़्यादा ज़्यादा वन थर्ड, और वो वन थर्ड किसको देंगे? किसी गैर वारिस को। तो ये जो सवाल है कि अगर कोई गैर शादीशुदा भाई अपनी छोटी बहन के लिए वसीयत करे कि मेरा सारा हिस्सा, मेरी सारी जायदाद उसको दे देना मरने के बाद, तो ऐसा नहीं कर सकता। ना तो वसीयत कर सकता है और ना उसकी वसीयत पे अमल हो सकता है। अगर किसी ने ऐसी वसीयत कर भी दी है तो बाद के लोग उसकी वसीयत को रिजेक्ट कर देंगे, उस पर अमल नहीं किया जा सकता। इस वसीयत में दो गलती है, एक तो ये कि वारिस के लिए वसीयत कर दी है जो कि गलत है, और दूसरा है कि कुल जायदाद की वसीयत कर दी है, जबकि अहादीस के मुताबिक एक आदमी अपने माल में सिर्फ वन थर्ड की वसीयत कर सकता है। यानी अगर किसी को बोले कि देना है तो ये कह सकता है ज़्यादा से ज़्यादा कि एक बटा तीन उसको देना है, और वो भी किसके लिए वसीयत करेगा? ये वन थर्ड भी किसके लिए करेगा? जो पहले से वारिस ना हो, गैर वारिस हो, उसके लिए कर सकता है। तो ये जो सवाल है ना, चूँकि उसकी बहन है जो पहले से उसकी वारिस है, इसलिए उसके लिए वसीयत नहीं कर सकता। जो वसीयत किया है उसकी तनफीज़ नहीं होगी, उस पर अमल नहीं किया जाएगा।